यूक्रेन ने ऐसा विनाशक कदम बढ़ा दिया है जो पूरी दुनिया को तबाह कर सकता है। यूक्रेन ने रूस की राजधानी मॉस्को पर अटाक करने की कोशिश की है। पहली बार यूक्रेन ने मॉस्को से 150 किलोमेटर दूर अपने ड्रोन का कंच्रोल्ड विस्फोट किया है। यूक्रेन की इस कोशिश के बाद रूस ने अपने बंकर भी खोल दिये हैं और नूक्लियर अटाक की चेतावनी भी जारी कर दी है। सयुक्त राश्ट में काये कि दुनिया इस वक्त सबसे जोखिम भरे दौर में है। कभी भी नूक्लियर वार शुरू हो सकती है। सवाल यह है कि क्या युद्ध में डर्टी बॉम का इस्तेमाल होने वाला है। क्या नूक्लियर अटाक को हाथसे की शकल देकर विद्वन्स शुरू होने वाला है। देखिए ये रिपॉर्ट। युद्ध में पहले युक्रेन का विनाश हुआ। अब रूस के विनाश की शुरूआत हो चुकी है और रूस की बर्बादी से खत्रा बढ़ता जा रहा है विश्व विनाश का। ये सिर्फ दस जर्सी गायों के साथ हर साल 18 लाक कमा रहे हैं। आपको भी ये सीखना है तो फ्रीडम एप को अभी डाउनलोड कीजिए। दूर से छोटी से चिंगारी जैसा नजर आने वाला ये धमा का वल्ल वार और न्यूकलिय प्रहार शिरू करा सकता है। ये विस्थोट युक्रे ने एक ड्रोन के जरिये किया है। खास बत ये है कि ये ड्रोन विस्थोट मॉसको से महस 150 किलोमिटर दूर हुआ है। मॉसको से 150 किलोमिटर कलूगा में दुरोन विस्थोट हुआ। 这 जालन विस्थोट कलूगा के जंगलों में सुबत पांच बजए हुआ। कलूगा गवर्नर के मताबिक द्रोन विस्थोट जमीन से 50 मिटर ऊपर हुआ। यूक्रेन सर्विलांस ड्रोन में बं बांध कर रूस के तीन एर बेस पर अब तक अटाक कर चुका है लेकिन ये पहली बार है जब यूक्रेन मॉस्को के इतने करीब पहुचा है ड्रोन का मॉस्को की करीब पहुचने का मतलब है कि रूसी राजठानी अब यूकरेन की रेंज से बहुत दूर नहीं है इससे पुतिन की चिंता और ज्यादा बढ़ गई है रूस ने अटाक और डिफेंस दोनों ही तरफ से मजबूती और तेज कर दी है यूकरेन की रेंज बढ़ती हुई देखने के बाद रूस ने अपने बंब शेल्टर को और जादा दुरुस्त करना शुरू कर दिया है क्रिमले ने पूरे रूस में बंब शेल्टरों की मरम्मत करने का आदेश जारी कर दिया है विश्व युद्धों और सोवियत रूस के दौर में बंकर परसों से काम नहीं आए है इनको दोबारा मजबूत किया जा रहा है रूस सरकार बंब शेल्टरों की मरम्मत कर करोणों रूबल खर्च कर रही है रूस के इस कदम के दो मतलब हैं एक युक्रेन या नेटो देशों के हमले से जनता को बचाना और दूसरा ये कि अपना डिफेंस मस्बूत करने के बाद फाइनल प्रहार के तयार क्योंकि रूस के खिलाव भी अब सबसे बड़ा युद्ध छेड़ने के तयारी पूरी हो चुकी है अमेरिका और नेटो देशों ने युक्रेन को एडवांस वेपन भेजने शुरू कर दिये अमेरिका ने युक्रेन के लिए ब्रैडली बखतर बंद वाहन जहाज में लोड कर दिये नौथ कैरोलाइना के पॉर्ट पर एक जहाज तयार है 18,000 करोड रुपए के पैकेज में एलान किये गए ये 60 वाहन जल्द ही युक्रेन पहुंचने वाले है कैनडा ने भी 5 फरवरी को लिपर 2 टैंकों का जहाज लोड करके युक्रेन रवाना कर दिया है इन हथियारों के डिलिवरी का मतलब है रूस पर विनाशक हमले और इन हमलों से बॉखलाया रूस विश्व विनाश शुरू कर सकता है सायोक्त राष्ट प्रमुक अंटनियो गुटरेस ने कहा है कि रूस युक्रेन युद्ध लगा तार खतरनाक हो रहा है और अगर वो इसी तरह खतरनाक रहा तो दुनिया विनाश की तरफ आगे बढ़ रही है अंतनियो गुतरेस ने संयुक्त राश्ट की मन से चेतावनी जारी की कि शांती की कोशिस नहीं की गई तो दुनिया सबसे बड़े खत्रे से ज्यादा दूर नहीं है संयुक्त राश्टर ने आगाह किया है कि न्यूक्लियर जंग कभी भी शुरू हो सकती है अमेरिका और यूरोप की रूस को नश्ट करने की तैयारियों के साथ पर माड़ो युद छिड़ने की आशंका बढ़ती जा रही है युद भड़कने की आशंका के चलते पॉलेंड ने वारसौ में पैट्रियट मिजाइल सिस्टम तैनाद कर दिये है पॉलेंड के रक्षा मंत्राले ने कहा है कि सैन या युद अभध्यास के लिए पैट्रियट तैनाद किये गए हैं लेकिन पॉलेंड के प्रधान मंत्री ने जो कहा उससे साफ है कि ये तैनादी रूस के खिलाफ है युद में एक जुड यूरोप और अमेरिका रूस को हरानी की तैयारी कर रहे हैं तो रूस अपने खेमे के देशों की मदद से हथियार जोटा रहा है चीन युद में रूस को मदद दे रहा है इस पर अमेरिका ने कहा है कि विदेश मंतराले की चीन पर पूरी नजर है चीन रूस को सेहने मदद देने में फ़द ना लांग है प्रतिबंदों का उलंगन कर चीन ने रूस की मदद की तो गंभीर परिणाम होगे ततिबंधों की चलते जो तकनीक और हत्यारों में काम आने वाले उपकरन रूस को नहीं मिल रहे हैं उनके सप्लाई चीन कर रहा है इसी बात पर अमेरिका ने अपत्ती जताई तो चीन ने भी नेटो को सीधी धमकी जारी कर दी चीनी राजदूत ने कहा कि बीजिंग नेटो विस्तार पर रूस की चंता को समझता है युकरेन को सदस्य बना कर अमेरिका नेटो का पूर्व में विस्तार करना चाहता है यही इस युद्ध का कारण है यानि चीन ने अपना रुख साफ कर दिया है कि वो रूस के साथ है अमेरिका युकरेन के जरिये रूस पर बड़े हमलों के तयारी कर रहा है वासको की करीब विस्पोर्ट करके शायद बोदिन का मूड भापने की चाल चली गई है लेकिन इस विस्पोर्ट के दिन ही संयुक्त राष्ट प्रमुख ने चेतावनी जारी की है कि अगर युद्ध और भरका तो न्यूक्लिय वार कभी भी छड़ सकता है ये सिर्फ दस जर्सी गायों के साथ हर साल 18 लाक कमा रहे हैं आपको भी ये सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए